हेलो गैस कैसे हैं आप लोग स्वागत है आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गैस के ओपो F25 Pro फोन को आप लोग रिस्टार्ट कैसे कर सकते हो अगर आपके पास एक Oppo F25 Pro फोन है और इस फोन को जो आपको restart करना है लेकिन अगर आपके फोन का जो power button होता है कि इस वो खराब हो चुका है power button जो वो ठीक से काम नहीं कर रहे तब आप लोग अपने इस फोन को केसे restart करेंगे गाइस वो भी without power button पर क्लिक किये तो आज के वीडियो में ही बताऊंगा गाइस आप लोगों को इसलिए वीडियो को last तक देखिए और अगर वीडियो पसान आए वीडियो को लाइक कर दीजे और चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर से कर लीजे तो चलेगा इस वीडियो को start करते है Without power button अपने इस phone को restart करने के लिए आपको सबसे फेले जो है अपने इस phone के settings में जाना है Settings में जाने के बाद नीचे scroll down करेंगे तो आपको एक option मिलेगा और अधिशनल settings का तो इस अधिशनल settings पे click करना है क्लिक करने के बाद accessibility का option आएगा accessibility पे क्लिक कर दीजे क्लिक करने के बाद नीचे scroll down करेंगे तो आपको एक option मिलेगा accessibility menu का तो इस accessibility menu पे क्लिक कर देंगे क्लिक करती shortcut का option आएगा और इस option को on करना है on करने के लिए आपो जे switch हैगा इस पर click करेंगे click करने के बाद okay का option है गा okay पर click कर देंगे ऐसा करते ही यह जो option ही यह on हो जाएगा और on होती ही आपके phone के जो बैग बटन होते हैं उनके side में एक extra button add हो जाएगा इस पर click करना है click करती है power का option है पावर पर click करेंगे तो देख सकते restart का option आचुका यहाँ पर स होते हैं सारे ही apps के अंदर आपको देखने को मिलते हैं आप लोग कही पर से भी अपने phone को इस तरीके से restart कर पाएंगे तो कुछ इस तरीके से आप लोग अपने f25 pro phone को restart कर सकते होगा इस without power बटन पे click किये तो कैसा लगा आप लोगो कोई वीडियो अगर वीडियो पसान आ यह बबाई